अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर के जो हम Mathematics का टॉपिक है कि लिटरेचर को Mathematics के साथ कैसे इंगेज किया जाए, कैसे इंटीग्रेट किया जाए, उसमें हम देखेंगे कि हमारे पास Literary Books क्या हैं और हमारे पास Games के Resources कहीं मौजूद हैं जो लिटरेचर और मैथ्स से रिलेटेड हैं। आज सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इंपॉर्टेंट चीज़ टीचर के लिए सबसे पहले ये आती है जब वो लिटरेचर और मैथ को ज्वाइन कर रही होती है, इंटीग्रेट कर रही होती है कि कैसे बच्चों का एक क्वालिटी लिटरेचर मिल जाए जो कि जिसके थ्रू वो अपनी जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव है वो अचीव कर सकती है, जिसके थ्रू वो एक अच्छे और इंगेजिंग होमवर्क असाइनमेंट्स बच्चों के लिए डिज़ाइन कर सकती है या प्रोजेक्ट बना सकती है। आ, इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो किताब मैथ की ही स्टोरी बुक हो, वो कोई भी स्टोरी बुक हो सकती है, उसमें से सिचुएशन निकाली जा सकती है, उसके अंदर सिचुएशन को मैनिपुलेट किया जा सकता है और उसे मैथ एक्टिविटी में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो वो हाई क्वालिटी लिटरेचर कहानी कहाँ से ढूंढी जाए, ये सबसे पहला टास्क है। आ, इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप जो भी कहानी चूज़ करते हैं, एक दफ़ा आप उसका जो है प्लॉट, उसका कैरेक्टर्स जो हैं और उसका जो कहानी का स्ट्रक्चर है उसको ज़रूर पढ़ें, ताकि आपको समझ आए कि इसमें से बच्चों ने किस तरीके से आपके बनाए हुए सवालात के जवाब देने हैं। आ, सबसे पहले इट शुड जेन्युइनली एक्साइट, वो कहानी ऐसी होनी चाहिए जो बच्चों में एक्साइटमेंट पैदा करे ताकि बच्चे उसमें प्रॉपरली इंगेज हो सकें और उसके अंदर लेयर्स ऑफ मीनिंग हो, यानी वो सिंपल स्टोरी ना हो जिसके अंदर कोई ज़्यादा या एक से ज़्यादा मीनिंग्स ना हो जुमलों के। लेयर्स ऑफ मीनिंग का मतलब है कि उसमें बात थोड़ी घुमा फिरा के की गई हो और उसके अंदर ऐसी चीज़ें मौजूद हों जिसके थ्रू मैथमेटिकल कनेक्शन जो है वो जोड़े जा सकते हों और मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स बनाई जा सकती हों और इनकरेज किया जा सकता हो बच्चों को कि वो मैथमेटिकल सवालात या पज़ल्स जो आपने उनको दिए हैं वो उन पज़ल्स को रिजॉल्व करें कहानी के अंदर जाते हुए। बहुत ही ज़बरदस्त कहानी हमारे पास मौजूद है और उसका नाम है the math curse. It is a phenomenal phenomenal story book और इस स्टोरी बुक के अंदर हर पेज के ऊपर बच्चा जो है वो एक प्रॉब्लम को इनकाउंटर करता है और फिर वो उसको सॉल्व करता है। ये बुक शुरू कैसे होती है? इस बुक के अंदर जो मेन कैरेक्टर है वो अपनी क्लास में बैठा हुआ है, जहाँ उसकी टीचर उसे बताती हैं कि आप किसी भी सिचुएशन में फंस जाओ, उस सिचुएशन से निकलने के लिए मैथ आपको हेल्प करता है और एक्चुअली आपकी हर प्रॉब्लम इन अ वे और अनदर मैथमेटिकल प्रॉब्लम होती है। बच्चा ये सोचता रहता है कि अच्छा, क्या हमारी ज़िंदगी की हर प्रॉब्लम मैथमेटिकल प्रॉब्लम होती है? आ, घर जाता है, वो सो जाता है, जब अगले दिन उठता है तो उसको हैरानगी के तौर पे ये ख्याल आता है कि मुझे क्या हो गया है, मुझे मैथ कर्स्ड हो गया है।
क्योंकि वो जहाँ देखता है उसे Mathematics नज़र आता है। जब वो घड़ी को देखता है तो उसे मैथ नज़र आ रहा होता है घड़ी के अंदर। आ, जब वो अरेंजमेंट देखता है खिड़कियों की और फर्नीचर की तो उसको Mathematics नज़र आ रहा होता है। जब वो घर से बाहर निकलता है तो उसे बस को सामने से जो बसें गुजर रही होती हैं, गाड़ियाँ गुजर रही होती हैं, उसे हर चीज़ में मैथ नज़र आ रहा होता है। जब वो ग्रॉसरी स्टोर जाता है तो वहाँ मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स उसके सामने आके खड़ी हो जाती हैं और वो परेशान हो जाता है कि मुझे इतना मैथ क्यों नज़र आ रहा है हर जगह, क्या मुझे मैथ का कर्स हो गया है। और वो इस कर्स में मुब्तला हो जाता है और मैथ के प्रॉब्लम्स जो हैं अपनी ज़िंदगी के प्रॉब्लम्स को मैथ के प्रॉब्लम समझ के सॉल्व करना शुरू कर देता है। अब ये इतनी इंटरेस्टिंग बुक है और इसमें इतने ढेर सारे इंटरेस्टिंग सिनेरियोज़ हैं जिसमें वो बच्चा नेचुरल लाइफ से गुजर रहा है, जिससे हम हर रोज़ गुजरते हैं। हर रोज़ के जो इवेंट्स हैं उसके अंदर मैथ के प्रॉब्लम्स जो हैं आ, वो उसको प्रेजेंट किए गए हैं। आ, आप इन प्रॉब्लम्स को एज अ टीचर क्या कर सकते हैं, क्लासरूम एक्टिविटीज़ में चेंज कर सकते हैं। आप इन प्रॉब्लम्स को जो है होमवर्क में कन्वर्ट करके, असाइनमेंट्स और प्रोजेक्ट्स में कन्वर्ट करके बच्चों को दे सकते हैं। तो it is a phenomenal book. क्या होगा इससे, इससे वैरायटी ऑफ जो है आपकी टास्क जो है वो बच्चों को आप दे सकते हैं। आ, आपकी जो असेसमेंट के मेथड्स हैं वो चेंज हो सकते हैं, वो बहुत ज़बरदस्त हो सकते हैं। आप मैथ के एग्जांपल्स और प्रॉब्लम जो है कहानियों से फाइंड आउट कर सकते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस कहानी से मिल रही है वो ये मिल रही है कि बच्चा समझ रहा है कि I am cursed, और हमें मैथ की एंजाइटी भी होती है और हमें मैथ से रिलेटेड डिफरेंट प्रॉब्लम्स भी होती हैं। तो बच्चे ये समझ सकते हैं कि हम अकेले ही नहीं हैं जिन्हें मैथ की एंजाइटी है, इस बच्चे को भी मैथ की एंजाइटी है, पर ये मैथ के प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है। सो uh, करना ये होता है हमें कि हमें एक अच्छा वेल रिटन लिटरेचर जो है वो हमें ढूंढना पड़ता है जिसके अंदर से आप ज़बरदस्त किस्म के लेसन्स बना सकें। अच्छा लिटरेचर हेल्प करता है ना सिर्फ लैंग्वेज डेवलपमेंट में बल्कि मैथ की स्किल डेवलपमेंट में भी। और जब बच्चे अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेते हैं वो ना सिर्फ मैथ की प्रॉब्लम समझ जाते हैं बल्कि वो बेहतरीन राइटअप लेके भी आते हैं। टीचर्स और स्टूडेंट कहाँ से इन कहानियों को ढूंढें, कहाँ से इन कहानियों को एक्सेस करें, कहाँ से मैथ की एक्टिविटीज़ को एक्सेस करें जो इन कहानियों को लेकर बनाई गई हैं। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि आप चाहे वो मैथ से रिलेटेड स्टोरी बुक हो या मैथ से रिलेटेड स्टोरी बुक ना हो, क्या कहानियों को मैथ की प्रॉब्लम्स में चेंज किया जा सकता है ताकि बच्चे उस एक्टिविटी को पज़ल और गेम की तरह ज़बरदस्त तरीके से सॉल्व करें। इसके लिए हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, हमें ऑडियो बुक्स अवेलेबल हैं जो आप इंटरनेट पे जाके बाकायदा उन ऑडियो बुक्स को सुन सकते हैं और वो बुक्स सामने हैं, और अपने क्लासरूम में एलसीडी पे बच्चों को भी सुना सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं, सवाल जवाब कर सकते हैं, उनका प्रिंट ले सकते हैं। उसके अलावा National Council of Teachers of Mathematics मौजूद है। अगर आप इनकी वेबसाइट पे जाएं तो आपको ग्रेड वाइज गेम्स भी मिलेंगे, पजल्स भी मिलेंगी, बुक से रिलेटेड गेम्स भी मिलेंगी और वैरायटी ऑफ एक्टिविटीज़ मिलेंगी जिसको आप बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से स्टोरी टेलिंग के साथ मैथ को लेके चल सकते हैं और इनको अपनी क्लास में इस्तेमाल कर सकते हैं।